नमस्कार किसान बंधुओं। किसान बंधुओं, आज की वीडियो में हम जानेंगे शुद्ध डीएपी की पहचान कैसे करें। भारत में लगभग सभी प्रकार की फसलों में डीएपी का उपयोग किया जाता है, क्योंकि डीएपी फसल के लिए मुख्य तत्व का काम करती है। परंतु हम यह नहीं जान पाते कि शुद्ध डीएपी है या अशुद्ध डीएपी है। सबसे पहले जानते हैं डीएपी क्या है। तो डीएपी जिसका फुल फॉर्म डायअमोनियम फास्फेट होता है, इसका आईयूपीएसी नाम डायअमोनियम हाइड्रोजन फास्फेट होता है, जिसमें 18 प्रतिशत नत्रजन व 46 प्रतिशत फास्फोरस होता है। यह फसल का मुख्य पोषक तत्व होता है। बात करें इसके ओरिजिनल पहचान की, तो इसके ओरिजिनल की पहचान आप कई तरीकों से कर सकते हैं। उसमें पहला जो तरीका है उसको आप इस तरह कर सकते हैं कि हाथ में आप थोड़ा सा डीएपी लेकर के हाथ के जो आपका पंजा है उसमें दबा दें और धीरे से आप इसमें फूंक मारेंगे तो यह गीला हो जाएगा। दूसरा जो प्रयोग है वो है डीएपी के दाने कठोर होते हैं और आप इसे आसानी से नाखूनों से नहीं तोड़ सकते, तो आप समझ सकते हैं कि आप ये आपकी जो डीएपी है वह ओरिजिनल है। तीसरा जो प्रयोग है वो डीएपी के कुछ दानों को आप तवे की धीमी आंच में रखेंगे तो यह फूल कर बड़े हो जाते हैं, तो इससे भी आप यह जान सकते हैं कि डीएपी शुद्ध है या अशुद्ध। चौथा जो प्रयोग है वो है डीएपी के कुछ दानों को लेकर तंबाकू की तरह आप उसमें थोड़ा सा चूना मिलाकर रगड़ेंगे हथेली में लेकर, तो उसमें तीक्ष्ण गंध निकलती है। तो आप इससे भी डीएपी की पहचान कर सकते हैं कि ओरिजिनल है कि डुप्लीकेट है। तो किसान बंधुओं, कैसी लगी जानकारी? आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कोई सुझाव हो तो कमेंट करें। जय हिंद, जय किसान।